दोस्तों, आप लोगों का हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में आपको बताने वाले हैं आज इंट्राडे में मार्केट का मूवमेंट कैसा रहा, साथ में कल का दिन कैसा रहने वाला है, कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी भी है तो कल बैंक निफ्टी के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट होंगे, एवरीथिंग डिटेल में समझेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपको बोलना चाहूँगी, आज मुझे फीवर हो गया था मॉर्निंग में लाइव स्ट्रीम लेने के बाद, ठीक है, दस बजे के आसपास। फिर मैंने मेडिसिन लेकर के थोड़ा सा रेस्ट किया। Due to this market whole day watch नहीं कर पाए, लास्ट में फिर तीन बजे के आसपास मैंने देखा, ठीक है। तो इंट्राडे का थोड़ा कम बात करेंगे और आ, कल कैसा रहने वाला है, कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा होगा वो डिटेल में बात करेंगे। फिर भी थोड़ा सा ले चलेंगे आपको स्मॉल टाइम फ्रेम पे। और आज हमने जो आपको लाइव मार्केट में, मतलब सॉरी लाइव स्ट्रीम में जब प्री ओपनिंग हो गया था उसके बाद हमने कुछ लेवल आपको बताए थे, तो हमने जो लेवल दिया था एग्जैक्टली वहां पे आया कि नहीं आया वो चेक करते हैं। देखिए, तो मॉर्निंग में हमने आपको एक लेवल दिया था नाइनटीन थाउजेंड, ध्यान दीजिएगा फाइव थर्टी से nineteen thousand three hundred, sorry nineteen thousand five thirty से नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है। ये क्या था, इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया। अब देख सकते हैं इस कैंडल ने जो लो लगाया वो कहाँ पे, नाइनटीन थाउजेंड फाइव थर्टी थ्री के आसपास, मीन्स हमने जो आपको लेवल दिया था उसके आसपास से ये बैक हुआ था। और यहाँ से इसने क्या किया आप देखेंगे तो लगभग नाइनटीन थाउजेंड दोस्तों यहाँ पे फाइव एटी सिक्स के आसपास का हाई लगाया, मीन्स इसने फोर्टी टू फिफ्टी पॉइंट दे दिया। जो आपको हमेशा बोलते रहते हैं कि एक मूव में चालीस से पचास पॉइंट आता है, तो आप वहाँ पे प्रॉफिट बुक करना भी सीखिए निफ्टी के अंदर। फिर आप देखेंगे सेकेंड टाइम भी इसने क्या किया, यहीं से नाइनटीन थाउजेंड फाइव ट्वेंटी सिक्स से क्या किया, सपोर्ट लिया और फिर यहाँ से ये ऊपर गया था। तो जो आज के लिए हमने आपको सपोर्ट बताया था एग्जैक्टली वहीं से मार्केट ऊपर गया। हाँ, बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं दिखाया, आप देखोगे यहाँ पे तो एक रेंज में ही इसने ट्रेड करवाया, ठीक है, पचास साठ पॉइंट का ही इसने एक रेंज आज बनाया था, ठीक है, बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं दिखाया, बट इसी में इसने दो बार बाइंग का मौका दिया था। अब बात करेंगे कल के लिए, कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन से होंगे, कल किस तरीके से ट्रेड करना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखो क्या है, ये है एक रेजिस्टेंस एरिया नाइनटीन थाउजेंड, यहाँ देखिएगा फाइव एटी से नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ये क्या है, ये है कंप्लीट रेजिस्टेंस जोन। मीन्स कि यदि मार्केट कल फ्लैट ओपन होता है, ओपन होने के बाद यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल फॉर्म करता है, मीन्स रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, तो यहाँ पे बाइंग का मौका ये दे सकता है, मीन्स कि यहाँ पे एक बाइंग बनेगी। और अपसाइड टारगेट की बात करेंगे तो नाइनटीन थाउजेंड कहाँ पे दोस्तों, यहाँ से सिक्स फिफ्टी, और ये यदि क्रॉस, ये क्रॉस किया देन नाइनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का भी हाई दिखा सकता है। इसने यहाँ पे देखोगे आप तो एच फोर पे ऑलरेडी ये रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दे दिया है, ठीक है। और अकॉर्डिंग टू दिस हमने आपको पहले ही बताया था ये क्या करेगा, यहाँ से नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का हाई दिखाएगा, तो लगभग एट्टी नाइन्टी पॉइंट का इसने हाई दिखा चुका है, ठीक है। तो हो सकता है कल अगेन एक छोटा सा जो यहाँ पे है रेजिस्टेंस इसका ये ब्रेकआउट दिखा सकता है। तो ओपनिंग कैसी कैसी हो सकती है, या तो मार्केट फ्लैट ओपन होगा फ्लैट ओपन होके हो सकता है कि इसको ये ब्रेक करे या फिर फ्लैट ओपन हुआ और यहाँ पे क्या हुआ, इसको ब्रेक नहीं किया, ठीक है। तो यहाँ से एक डीप भी ले सकता है, कहाँ तक, 19,550 से 19,330, ठीक है। ये क्या होगा, इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा कल के लिए। यदि यहाँ पे एक डीप लेता है और यहाँ से एक रिवर्सल देता है तो यहाँ पे एक आप बाई साइड का ट्रेड बना सकते हैं। और यदि इसको ब्रेक किया देन फर्दर ये 19,650 और ये किया देन 19,700 का भी हाई दिखा सकता है। या फिर एक पॉसिबिलिटी और हो सकती है, मार्केट क्या करेगा, डायरेक्टली यहाँ से 50 पॉइंट ऊपर, मीन्स की जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है 19,650 डायरेक्टली यहीं पे गैप को ओपन भी कर सकता है। अब गैप अप ओपन होने के बाद या तो ओपन है सेम करेगा या फिर क्या होगा, यहीं पे एक बुलिश कैंडल ये फॉर्म करेगा। थोड़ा सा आपको दिखाएंगे दोस्तों, थोड़ा सा इसको और मिनिमाइज करेंगे तो यहाँ पे एच फोर पे देखेंगे, ये है नेक्स्ट रेजिस्टेंस। यहाँ पे ये जो ये जो कैंडल है ना, ये है आपका नेक्स्ट रेजिस्टेंस, मीन्स कि 19,650। तो यदि इसी के आसपास ओपन होता है, ओपन होने के बाद पॉसिबिलिटीज क्या क्या होगी, या तो ओपन है सेम करेगा या फिर एक यहाँ पे बुलिश कैंडल फॉर्म करेगा तो यहाँ से 19,700 टच करने की कोशिश करेगा, या फिर यहीं से ये बैक एक बार रिटेस्ट के लिए 19,000, यहाँ देखिएगा 580 से 19,600 का भी लेवल ये टच करने आ सकता है। तो यहाँ से अगेन क्या करोगे आप, यहाँ से यहाँ तक का शॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब पॉसिबिलिटीज हो सकती है, ठीक है। या फिर डायरेक्टली ये क्या करेगा, गैप डाउन भी ओपन कर सकता है, कहाँ पे 19,000, यहाँ देखिए 550 या 19,530 के आसपास में। तो यहाँ पे सपोर्ट के पास में यदि क्या करे, ओपन हो और एक बुलिश कैंडल फॉर्म करे, देन यहाँ से आप बाय साइड का ट्रेड बना सकते हैं। हाँ, यदि ये सपोर्ट ब्रेक हुआ देन फर्दर ये नीचे भी आ सकता है। तो इंपॉर्टेंट क्या, ओपनिंग, ओपनिंग जिस तरीके से होगा उस तरीके से हम लोग ट्रेड प्लान करेंगे। दोस्तों बात करना चाहेंगे बैंक निफ्टी के बारे में, तो यहाँ पे देख सकते हैं बैंक निफ्टी में भी आज मॉर्निंग में क्या हुआ था, तो ऐसा गैप ओपनिंग देखने को मिला था, ठीक है। बात करेंगे 15 मिनट टाइम फ्रेम की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए दोस्तों यहाँ पे ये देखो, ये क्या है, 15 मिनट टाइम फ्रेम का कैंडल है, ठीक है। ओपन है सेम था, ड्यू टू दिस नीचे आया था। हमने आपको जब ये नीचे आ रहा था तो एक अपडेट किया था, इंपॉर्टेंट सपोर्ट इंट्राडे के लिए 44,550 क्या था, इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया था। हमने आपको लगभग आ, मतलब 945 के आसपास में अपडेट किया था कि यदि मार्केट इसके ऊपर सस्टेन करता है देन यहाँ से मार्केट अपसाइड जा सकता है, कहाँ तक, 44,000 ये 650 से 44,700 तक भी ये जा सकता है, ठीक है। सस्टेन नहीं करेगा, फर्दर यहाँ से गिरावट दिखा सकता है। तो आप देख सकते हैं ये से ऊपर 100 पॉइंट दे दिया था, बाद में इसमें गिरावट हुआ, तो यहाँ पे हम देख ही रहे थे क्योंकि थोड़ा सा रेस्ट कर रहे थे इसीलिए, ठीक है। तो डायरेक्टली अब बात करेंगे कल के लिए, कल हमें किस तरीके से ट्रेड करना है, क्योंकि कल क्या है, बैंक निफ्टी की एक्सपायरी भी है, ठीक है। पहले क्या था, थर्सडे को होता था, बट अब क्या हुआ, शिफ्ट हो गया है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ये कल के लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो क्या है, 44,500 से 44,550, ठीक है। ये क्या है, ये कंप्लीट सपोर्ट एरिया। दोस्तों यदि मार्केट फ्लैट ओपन होता है यहीं पे, ठीक है, यहीं पे फ्लैट ओपन होता है और ये सस्टेन करे, एक बुलिश कैंडल फॉर्म करे, देन यहाँ से आप बाय साइड का ट्रेड बना सकते हैं फॉर द टारगेट. ये देखो यहाँ पे मीन्स कि 44,650 तक के लिए आप बाई साइड का ट्रेड बना सकते हैं। यदि 650 के ऊपर सस्टेन किया, इसके ऊपर सस्टेन किया, फर्दर यहाँ से डिस्टेंस का ब्रेकआउट दिखाएगा 44,750 से 44,800 के लिए भी, ठीक है। और यदि मार्केट फ्लैट ओपन होता है, ओपन होने के बाद इसको ब्रेक करता है, यहाँ पे सस्टेन नहीं करे, ठीक है, सस्टेन नहीं करे, देन फर्दर यहाँ से नीचे भी आ सकता है 44,400 और ये ब्रेक हुआ देन ये 44,300 को भी टच कर सकता है और 44,300 का काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। यदि ये ब्रेक हुआ देन एक डाउनफॉल देखने को मिल।